जैने साते हैं वबिन सर कैसे आप सब साथ बहुत अच्छे सोंगे यह सबसे जीडी दोजार चोविस का आप सब का फिजकल मेडिकल 23 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है तो दिखिए एक दिन पहले फिजकल से एक दिन पहले आपको क्या तैयारी करना है फिजकल के दिन जब आप जाते हैं तो आप को क्या तैयारी करके जाना जिससे कि आपको कोई भी प्रोब्लम ना हो आप एकदम हशते होए जाएं और एकदम समझ लिजे कि सफलता लेकर हशते हुए आएं इसी को पर आज हमारी यह वीडियो है बहुत सारे बेद्चे बहुत सारे बच्छे फिजकल म मेडिकल जो है होने वाला है दूसरी बात यह है कि एक दिन पहले आपको क्या करना है कि जो भरती प्लेस हैं वहाँ पर पहुंच जाना है अगर आप नजदीक के हैं तो अर्ली मॉर्निंग के ले जाएं लेकिन कभी-कभी यह होता है कि दूर रहता है और मोटर साइकल से इधर दरहवर-धवर करके पहुंचते हैं कभी एकसिडेंट हो जाता है कभी गारी विगर जाती है कभी कोई बात हो जाता है नेर भी ठीक से पूरी नहीं रहते है जिसकी वज़ए से बहुत ही ज्यादा प्रॉल्म हो जाता है लेट लपिट हो जाता है तो भरती प्लेस पर इंट ते रहेंगे ओसकता है का आपस्य शोड़ी हो जाए हो सकता है कि द्धियार करी होगती है , इसकर में इसका दो कि स्वोने से पहले एक खुछी यहाय कैशन का है कितना भी अच्छा आपका को नहीं हो फिर-फीर भी आपको versão अरेस पैकेत या एक ऐलेक्टरॉल का जो पाउडर की पैकेट आता है। उसको एक लिटर पानी जरूड़ के फी लेना है, अनर्जी वाली चीज होता है, जैसे डार्क छोपलेट होता है और कुछ मतलब fruits होगा रहा है यह सब चीज खा लेना तो इसको भी पी लेना है लेकिन कोई ऐसा चीज नहीं नहीं खा लेना है जैसे चीकन हो गया बहुत मसालें वाली पनीर हो गया की सबजी हो गया हो गई यह कि इससे फिर सुबह आपका पेट जो है फ्रेस्टीक से नहीं होगा और आप दवणने के लिए जाएंगे आपके पेट में ग्रेस बनेगा चक्र खाके आप गिर सकते हैं सुबह जिस दिन आपका फिचकल रहता सुबह सो के उठना है तो एक फिर से और स्पैकेट या होगा तब तक कम सकम दो तीन घंटा आपका समय निकल जाएगा और तब तक आपको जो है दो तीन बार पिसाब होगा पानी आपका निकल जाएगा और पानी आप रखे रहे हैं जब दी आपको प्यास का हिसास हो एक दो घूट लेते रहें जिससे आपके सरीर में पानी की क जिसे कि आपको लूज नहीं खड़े होना है और आपका जो है अच्छ भी हो जाएगा उसके बाद आपको जैसे ही रणिंग के लिए बोला जाता है मेरे दोस्त आपको जब रणिंग गो बोला जाता है उससे पहले आपना पुरा बोडी को अच्छे से वार्म-अप कर लेना ह है और जब आपको भोओ बोला जाता है यह मानें के चाहिए उसे değilid की तरह नहीं भागना है 11 विरेंट के तरह रखना है जितना आपका बोडी बोल रहा है उतना तेज भागना है नहीं तो सबसे तीछे रहना ना तो सबसे आगे रहना है शे साथ सो मीटर जाने के बाद आपका बोड़ी फुल वारम अप जाएगा उसके बाद आप अपना जो है इस पीड बढ़ाने शुरू करिए और कोशिज करिए बोड़ी वेट आगे रखिए और जो आपके आगे लड़के चल रहे हैं एक कुछ ही दूर जाने के बाद आप पेट पकर कर बैठ जाएंगे तो आप अपने स्पीड के हिसाब से भागी लेकिन कोशिज करिए कि जितना भी बच्चा आगे चल रहा एक एक बच्चा दो दो बच्चे को आप पीछे करते चलिए और उसके बाद जब आपकी रुनिंग कंप्लीट होने में 200-300-400 मीटर रह जाता है तो आप एकनम कोशिज करें जितना आपके सरीर में मतलब एनरजी और बच्चिया खुल एनरजी लगा देना है कम सकम 100 मीटर का स्प्रेंट आपको जरूर मार देना है आपका टाइम बहुत अच्छा आएगा कम सकम 20-22 मिनट में ही आपका क्लियर हो जाएगा जितने भी बच्चों का अगर भरती प्लेस से बाहर यानि कि जहां आप तयारी कर रहा है आपका 25 मिनट 26 मिनट भी लग रहा है तो अगर ये आप टेकनिक अपनाते हैं तो आपका 23 मिनट और 24 से नीचे ही आपका ये जो है पूरी प्रक्रिया ह जाना है वो सर्छी आपको लेकर जाना है और कम से कम अब की बार आपका भी है Satsaka Lucifer भी ह सातक आपका जो है मेडिकल भी है तो आपको कम से कम भर्ती प्लेस के 3-4 दिन का समय लेग सकता है तो उसी हिसाब से आप पैसा हो गारा लेकर जाए और उसी हिसाब से आप जोहां रह प्रब्लम हो जाता है तो आप 100% हो जाएंगे दूसरी बात यह है कि आप भरती प्लेस पे जाते हैं जिसे यहां का बाल होगा इसको रिमूब कर लेना है और आपका प्राइबेट स्पार्स का जो बाल है उसको रिमूब कर लेना है थोड़ा सा नहाध हो के अच्छे से जाना है जिसे कि कुछ आपके सरीर में गंदगी और न रहे यह चीज आपको बिसेस रूप से ध्यान देना है और मेडिकल जिस समय होता है आप बिलकुल भी घबराना नही अपने माता पीता का नाम लेना है जिसको आप मानते हैं उसको असमरर करना है बहुत सारे बच्चे फिट रहते हैं फिर भी इतना ज्यादा टेंसन में हो जाते हैं बागी चीज में तो फास हो जाते हैं उनका ब्लेड पेसर इतना हाई हो जाता है उनको हाई बीपी में खबड़ाहट आये किसी अच्छे मोमेंट को आप याद करिए वहाँ पर ठंडा पानी रखे रही है थोड़ा सा पानी भी अपना पीत रही जब भी कुछ तनाव टेंसन आपको महसूस हो तो पानी भी पीत रही है आप देखेंगे कि आप पास हो जाएंगे दूसरी बात यह ह हमने मेडिकल्स रिलेटर और सब सारी दे रखेंगे हैं अगर आपको कुछ भी कहीं भी डाउट्श है तो आप जाकर देख सकते हैं यह हमारी वीडियो आप सब के सुब कामना के लिए बहुत सारे बच्चों हो सकता है कि पहली बार यह भरती देख रहे होंगे उनको जानक करने लगेंगे जितना भी कदम आप आगे बढ़ रहे हैं तो सोचिए कि आप रनिंग फिनिसिंग के तरफ नहीं बढ़ रहे हैं आप वर्दी के नजदीक पहुँच रहे हैं आप अपने माता पिता भाई वहन अपने नात रिष्टेदार सब का सपना पूरा करने के लिए एक एक कदम आगे बढ़ रहे हैं ये चीज़ जब तक आपके ध्यान में नहीं रहेगा तब तक आप जो है फिजकल बहुत सारे बच्चों का हो सकता है कि होसला तूटने लगता है उनको लगता है कि अब रनिंग नहीं हो पाएगी ये नहीं होगा वो नहीं होगा जरूर ह वही दर्द पेट का वही दर्द पेर का वही सब कुछ ठकान जितने भी बच्चे आज तक फोर्स में गए हैं सभी को यही हुआ है और आपको भी वही चीज़ हो रहा है उससे आपको आगे निकलने के बाद ही वरदी मिलेगी ये चीज़ ध्यान रखना है आपको हिम्मत न भाई भेहन फिज़कल मेडिकल पास किये हैं और वरदी पाने वाले हैं जाहिंद भारत सुब का मैं